हैलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका डिलीशियस फूट किचिन में तो आज मैं बनाने जा रही हूं बहुत ही क्रंची और टेस्टी सूजी की मठरी वैसे तो आपने बहुत ही तरह की मठरी खाई होगी पर्ट इस मठरी का टेस्ट बहुत ही यूनीक होता है और ये खाने में बहुत ही crunchy होती है तो चलिए श्तार्ट करते हैं सूजी की मठ्री बनाना यहां पर मैने लिया है एक तूरी सूजी या रवा यह मैंने थोड़ी मोटी वाली सूजी ली है और अधा कट्री मैदा यह ध्यान रखीए एक कट्री सूजी ले रहे हैं तो अधा कट्री मैदा और एक बड़ा चमश तेल, तेल तलने के लिए भी उस करेंगे, आधा चमश लाल मिर्च पाउडर यूस करेंगे, आप यहां पर हारी मिर्च का पेस्ट भी उस कर सकते हैं, आधा चमश नमक या पर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, अजवाइन एक छोटी चमश और आधा छो आधा चमश लाल मिर्च पाउडर, आप घटा बढ़ा सकते हैं, अगर ज्यादा तीखा पसंद है तो और तीखा आधा चमश नमक, नमक भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग घटा बढ़ा सकते हैं, और अजवाइन एक छोटी चमश तो अजवाइन को मैं ऐसे क्रश क आधा कर रही हूँ, इससे जो टेस्ट है वो और बढ़ जाता है, और आधी चोटी चमश जीरा, इन सब को अच्छे से मिक्स करेंगे, तो जो ड्राइ इंग्रीडियंट से वो अच्छे से मिक्स हो गया है, तो अब इसमें आधा करेंगे एक चमश तेल, और तेल को याड़ करने के बाद कि इसको अच्छे से मिक्स कर लिंगे, तो ऐच्छे से मिक्स हो गया है, अब इसको पानी के help से एक अच्छा मुलायम आटा लगा के तयार कर लिंगे, यह ध्रान रखिए कि जो आप मठ्रे के लिए जो आटे तयार कर रहे हैं, यह आटा बिलकुल मुलायम होना चाहिए, क्योंकि जब आटे को आप एक घंटे के लिए रख देंगे, उसके बाद जो आटा है वो हाड हो जाएगा, क्योंकि जो सूजी है वो फूलती है, तो इसलिए हम उसका एक मुलायम से आटा लगा के तयार कर लेंगे, तो देखे कितना मुलायम आटा लगा के तयार कर लिया है, तो अब इसको हम रख देते हैं, एक घंटे के लिए, इसको हम कॉटन के कपड़े से ढग देंगे, एक घंटे के लिए मैंने आटे को रख दिया है, एक घंटे हो चुके हैं, तो अब देखे जो आटा जो पूरा आटा है उसको लोईों में डिवाइड कर लिया तो छोटे नीबू के साइज के बराबर की लोईों को मैंने डिवाइड कर लिया और एक लोई को लेके ऐसे राउंड करेंगे और फिर उसको प्लेन करके और फिर एक पतली सी रोटी जैसे चोटी-चोटी पतली पतल तो ये ध्यान रखिए कि जो छेद हम करेंगे वो दोनों साइट करेंगे ताकि मठ्री फूले नहीं और फिर इसको एक अलग प्लेट में रख लेंगे तो ऐसे ही करके हम अपनी सारी मठ्री को बना लेंगे तो दिखे मैं एक और मठ्री को बना के दिखाती हूँ इसको भी हम फोक की हट से ढूनों साइट से छेद कर लेंगे, ऐसा करने से जो मठरी आपकी तेल में पे कषसी नहीं है और मठरी बने के तयार होती है ऐसी करके मैंने सारी मठ्रियों को तयार कर लिया और जो तेल है वो भी मीडियम फ्लेम पे गरम कर लिया तो तेल को चेक करने के लिए मैंने थोड़ा सा आटा डाला तो देखे जो आटा है वो जहां पर ढाला है वहां वो बुलुले निकल रहे है इसका वनतब तेल बिल्कुल क्रिस्प हो जाएंगी तब तक हम इनको दोनों साइट से पलट पलट के फ्राई कर लेंगे तो ऐसे करके हम मठ्रियों को फ्राई कर लेंगे तो देखिए जो मठ्री है वो गोर्डन ब्राउन हो गई है तो इसको मैं अलग नापकिन पर निकाल लेती हो और सेम इसी प्रोसेस से हम सारी मठ्रियों को फ्राई कर लेंगे तो सारी मठ्रियां तयार हो गई है तो मैं दिखाती हूं कि कितनी क्रंची बन के तयार हुई है तो मैं एक मठ्री को तोड़ के द और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स पर वाचिंग